So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग प्रोग्राम बराएंगे To Convert Infix to Postfix Using Stack, ठीक है? तो मैं आपर लिख देता हूँ Infix to Postfix और Using Stack हमने बात कर रही थी इस topic के बाले में कि किस तरह से इस काम किया जाता है तो मैं आपर क्या करूँगा? सबसे पहले Infix expression जो है मेरा उसको यहाँ पर लिख दूँगा और उसको मैं कुछ इस तरह से लिखूँगा, एक character array के तौर पर लिखूँगा मालनो मेरा expression कुछ ऐसे लिखता है A-B multiply by D और let us say plus C ठीक है ऐसे लिखता है तो मैं इसको एक character array के तौर पर लिखूँगा मैं आपर A लिखूँगा, फिर यहाँ मैं माइनस लिखूँगा फिर B लिखूँगा, फिर star लिखूँगा फिर मैं D लिख दूँगा, फिर मैं plus लिख दूँगा फिर मैं C लिख दूँगा, ठीक है इस तरह से मैं एक character array type से बना लूँगा इसको और यहाँ पर ऐसे करके एक इसमें एक और entry होगी जो की backslash 0 होगी तो मैं backslash 0 भी यहाँ पर लगा दूँगा और मेरा जो input है in fix expression यह मेरे program को input दिया जाएगा और मेरे program का output जो होना चाहिए वो होना चाहिए इसका equivalent post fix expression तो मैं मैं अभी stack की side assess को करूँगा कैसे करते है procedure क्या ही मैंने आपको बता दिया बस मैं उसको program में convert करूँगा मैं आपर सबसे पहले क्या करूँगा मैं आपर एक character pointer return करूँगा और मैं आपर function का नाम लिखूँगा in fix to post fix into po लिख दिया मैंने into po मतलब in fix to post fix नाम कुछ भी हो function का काम वो सही से करना चाहिए बस और यहाँ पर मैं क्या करूँगा मैं character pointer लूँगा in fix ठीक है ये ये वाला जो character area उसका pointer है ठीक है इस तरह से character area लेगा और यहाँ पर मैं start करूँगा इस function को और सबसे बहले मैं stack जो है मैं वो declare करूँगा तो मैं लिख दूँगा यहाँ पर struct stack star sp अब मैंने आप आप लोग को बताया था कि stack का आप लोग size set कर सकते हो आप stack का जो array है उसको dynamically उसको heap में memory request करवा सकते हो we'll assume कि वो सारे काम हो चुके है ठीक है तो मैं आप लिख दूँगा init the stack ठीक है मैंने short में लिख दिया कि वही अपनी stack को initialize कर लो ऐसे मैंने लिख अब यहाँ बन मैं क्या करूँगा अब मैं यहाँ पर लिखूँगा कि भाई मेरा जो post fix expression है उसको मैं आपर बनाऊँगा मैं बनाता था ना एक stack बनाता था मैं stack बनाने के साथ साथ मैं post fix expression बनाता था तो मैं एक खाली post fix बनाऊँगा और उस post fix character array का size क्या होगा उसका size मैं यहाँ पर लिख दूँगा कैर स्टार और उसके बाद मैं लिखूँगा पॉस is equal to पॉस मतलब post fix is equal to और यहाँ पर मैं लिखूँगा कैर स्टार और फिर मैं लिखूँगा यहाँ पर मैं लॉक और मैं यहाँ पर लिखूँगा इसका जो भी size होगा जो की होगा मेरा S tier length of infix plus 1 इसका size होगा S tier length S tier length of infix plus 1 और यहाँ पर multiply हो जाएगा size of car ठीक है थोड़ा सा बढ़ा होगी line but that's fine ठीक है यह मैंने यहाँ पर करा अब मैं दो counters बनाऊँगा एक तो I counter बनाऊँगा और एक J counter बनाऊँगा और यह मैंने दो counters क्यों बनाए मैंने दो counters इसलिए बनाए यह वैला जो counter मैंने बनाया है अपना I is equal to 0 यह मैंने बनाया है अपने infix expression को scan करने के लिए infix scanner scanner लिख देता हूँ उसको मैं यानि कि मैं इसको scan कर रहा हूँ infix expression को scan कर रहा हूँ और यह जो J बनाया है यह post fix को fill करेगा ठीक है यानि कि J is equal to 0 का मतलब है कि जो मैं post fix expression बनाने वाला हूँ जो कि अभी मेरा खाली बढ़ा हुआ है अगर मैं आपर अपना post fix कुछ ऐसे लिख दूँ तो मेरा post fix जो है वो अभी खाली बढ़ा हुआ है खाली character area मैंने बना रखा है और मैंने यह आपर character area थोड़ा सा गंदा कर दिया तो मैं काम कर लेता हूँ यार मैं इसको ए diapers भणो दंग से बना जिता हूँ जो मेरा character area है थोड़ा साभी सड़ी से बना लेता हूँ इसको ऐसे और मैं इब वी यहाँ पर ऐसे ये ऐसे ऐसे कटके कर दूँगा और इसका जो size होगा वो मैंने उसकी बात कर लेगी इसके बराबरी होगा ठीक है तो मैं इसको यहाँ से अभी मेरा J जो है वो यहाँ पर है और I जो है और I की value 0 है J की value भी 0 है और मैं I को भी आगे बढ़ाता जाओँगा जैसे मैं infix को scan करूँगा और जैसे यसे में post fix मैं भरता जाओँगा वैसे वैसे मैं j ko bी आगे बढ़ाता जाओँगा ठीक है तो यहां तक आप लोग को समझ में आजाना चाहिए मैं आपर क्या करूँगा एक while loop चलाओंगा ठीक है और मैं कहूंगा कि भाई जब तक जब तक आपका मैं आपे लिख दूँगा जो मेरा infix है जो कि मुझे मिला हुआ है character मेरा जो infix है infix i is not equal to backslash 0 यानि कि जब तक आपका ये जो expression एक खतम ना हो जाए यानि कि आप scan करते करते जब तक यहां तक नहीं आ गए यहां तक तब तक आप इसको scan करोगे अपने infix expression को obviously बात है ठीक है तो आप इसको scan करोगे तब तक आप जो है इसको आगे बढ़ाते जाओ इस loop को चलाते जाओ ठीक है और क्या करो कि अगर if और मैं आप पर क्या करूँगा एक function का इस्तिमाल करूँगा जो कि मैं बाद में define करूँगा और उसका नाम में लिख दूँगा not of is operator और मैं समझाता हूँ इसको मैंने क्या किया है आपर मैं आपर क्या कर रहा हूँ मैं यह कह रहा हूँ कि अगर जो मेरा infix आई है अगर वो operator नहीं है अगर वो operator नहीं है देखो अगर operator है तब तो हम क्या करते है stack में डाल देते हैं अगर operator नहीं है यानि कि operand है तब हम क्या करते हैं उसको as it is post fix में डाल देते हैं तो मैं क्या करूँगा मैं यहां पर लिख दूँगा जो मेरा postfix है उसके अंदर इसको डाल दो ठीक है तो मैं लिख दूँगा postfix j क्योंकि मैं j counter उसकर रहा हूँ जो मैं postfix को भर रहा हूँ is equal to infix of i ठीक है जो अभी करेंटी स्कैन हो रहा है उसको postfix में as it is add कर दो i को भी बढ़ा दो आगे j को भी आगे बढ़ा दो ठीक है तो यह काम हम लोगे ने जो है कर लिया ठीक है अब यहाँ पर क्या करेंगे यह करने के साथ साथ अगर ऐसा नहीं होता है यानि कि अगर यह जो is if not of his operator है यह अगर मेरा false evaluate हो जाता है यानि कि अगर यह else में चला जाता है तो मैं यहाँ पर एक else लिख देता हूं अब अगर मेरा जो मैं scan कर रहा हूं अपने infix expression को अगर वो operator निकलता है अगर वो मेरा operator निकलता है तब मैं क्या करूंगा तब मैं यहाँ पर लिखूंगा else if यहाँ पर मैं if लिखूंगा सबसे पहले और if लिखने के बाद यहाँ पर मैं लिखूंगा कि मेरा जो infix expression है उस इसकी जो precedence है, तो मैं एक precedence function का use करूँगा, PREC नाम से मैं फंक्शन मना रहा हूँ, इसका मैं इस्तेमाल करूँगा, और मैं कहूँगा कि यह जो precedence function मैंने बनाया है, मैं लिखूँगा precedence of infix i, अगर यह होता है greater than precedence of stacktop, ठीक है, stacktop, अगर यह precedence इसका ज़्यादा होता है, stacktop st से, तब मैं क्या करूँगा, अगर मेरा precedence जो है, इस expression का stack में already मौजूदा element के precedence से ज़्यादा होता है, तब मैं क्या करूँगा, push करूँगा stack में, तब मैं क्या करूँगा, लिख दूँगा, push कर दो sp को stack में, स्टैक SP में पुश कर दो इनफिक्स आई को इनफिक्स आई को SP में पुश कर दो ठीक है जो मेरा जो भी मैं स्कैन कर रहा हूं character हो उसको SP में डाल दो वरना क्या करो मैं बंद भी करूँगा करली ब्रेस को वरना क्या करो कि जो post fix J है वरना हम क्या करते थे वरना अगर जो precedence है वो हमारी बिल्कुल सही सही जा रही है अगर हम push नहीं कर पा रहे हैं तो हम क्या करेंगे पॉप करके post fix में add करेंगे तो हम यहां पर क्या करेंगे post fix J में add कर देंगे इसको pop करके ठीक है तो मैं आपर लिख दूँगा pop कर दो यहां पर SP में से और जो भी आया है उसको post fix J में add कर दो और J को फिर plus plus कर दो ठीक है तो इस तरह से हम लोग जो है इस program को लिखेंगे तो I hope कि जो procedure था हमने उसको बिल्कुल सही सही यहां पर लिख दिया infix expression है मेरा एक post fix expression है post fix expression मेरा खाली है उसका size मैंने बराबर लिया है infix expression का जो मेरा array है character array उसके बराबर और मैंने आपर एक खाली stack को initialize किया है मैंने जगा बना दी इस post fix expression के लिए अब मैंने I और J दो counter लिए I मेरा वो counter है जो कि मेरा infix expression को scan करता है जे मेरा वो counter है जो कि मेरे post fix expression को भरता है मैंने एक while loop चला है मैंने गा भई इस while loop को चलाओ जब तक कि मेरा ये जो expression है infix का ये अंत तक ना जाए यानि कि मैं पूरा infix expression जो है उसको मैं जब तक scan ना कर लूँ तब तक मैं आगे बढ़ता रहूँगा और ऐसा करने के बाद मैंने क्या किया कि मैंने आप बोला कि भाई देखो ऐसा है कि अगर ये operator नहीं है नहीं कि एक operator निकला तब तो आप क्या करूँ इसको ऐसे के ऐसे ही पटक दो post fix में और फिर अगले character में चलो और यहां पर भी इसको जे को आगे बढ़ा दो क्योंकि कोई भी चीज आएगी post fix में तो अगले में ही मैं आड करूँगा इसको ओवर्रेट नहीं करूँगा इसलिए मैंने जे को भी बढ़ा दिया आई को भी बढ़ा दिया इसके बाद अगर ऐसा नहीं होता है अगर यह actual में operator होता है तब मुझे इसको stack में push करना पड़ेगा लेकिन तभी stack में push करूँगा जब उसकी जो precedence है जो कि मुझे prac function दे रहा है इन functions को भी implement करेंगे यह prac function जो मुझे precedence दे रहा है इस operator की वो अगर ज़ादा है मैंने आपर देगा इक bracket नहीं लगाया वो अगर ज़ादा है किस से जो already stack में topmost मौझूद element है उससे अगर ज़ादा है तब तो आप push कर सकते हो लेकिन अगर ज़ादा नहीं है तब आपको क्या करना पड़ेगा तब आपको pop करके फिर उसके बाद हमने j++ कर दिया नहीं कि हम अगले element में चलेगा हमने खागी अगले element में आपर चले जाओ j++ कर दो इसको ठीक है अब end में क्या होता था जब हम सारा काम कर चुके होते थे तब हम क्या करते थे तब वहाँ पर हम लोग कहते थे कि जो हमारे stack के सारे elements present है उनको हम निकाल लेते थे बाहर और उनको बाहर निकाल कर हम लोग क्या करते थे जो हमारा post fix expression है उसमें add करते थे तो यहाँ पर मैं कुछ चीज और add करूँगा और वो बहुत ही simple है कि जितना भी मौजूदा मसाला है stack के अंदर उसको एक एक करके pop करो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ while is empty और यहाँ पर sp आ जाएगा जब तक stack जो है वो empty ना हो जाए तब तक आप क्या करो कि भाई जो post fix post fix j है post fix j को बराबर कर दो pop sp यानि कि जो मैं pop करके element निकालूँगा stack में से उसके बराबर कर दो j को plus plus कर दो और यहाँ तब तक करते रहो जब तक यह जो है is empty sp ना हो जाए अब क्योंकि हम c language में है और character array को मुझे terminate करना है backslash 0 से इसलिए मैं एक चीज़ और लिखूँगा याँ पर कि भाई post fix यहाँ पर लिख दूँगा j is equal to backslash 0 यह मुझे लिखना पड़ेगा क्योंकि क्योंकि अगर मैं इसको नहीं लिखूँगा तो यार वो मेरी valid एक string नहीं रहेगी तो मैं अपने जो मेरा character array मैंने बनाया मैं चाहता हूँ कि वो मैं percentage से print कर सको एक valid string रहे लेना चाहिए जो भी आप लेते हो यार post fix कर लो pause कर लो जो भी नाम आपको लेना है वो आप इसको ले लो तो यहाँ पर post fix ही कर लेते हैं ठीक है तो इसको हम अप code कर सकते हैं ठीक है बहुत अराम से हम लोग इसको code कर सकते हैं और आप लोग को भी समझ में आएगा कि किस तरह से ही सारी चीज़े हम लोग करते है तो अभी मैं क्या करूँगा यह जो मैंने प्रोग्राम लिखा है पूरा इसको मैं भी VS Code में लिखूँगा आप लोग को कोड करके दिखाऊँगा ठीक है सबसे पहले और मैं आपर 37 के नाम से एक फाइल बनाऊंगा और यहां पर मैं आज आता हूँ VS Code में और यहां पर मैं लिखूँगा 37 सबसे पहले और मैं infix to postfix.c के नाम से एक प्रोग्राम बना लूँगा अब मैं आपर क्या करूँगा कि जो मेरा parenthesis match वाला कोड था उसको मैंने आजए इस पूरा कॉपी कर लिया है और कॉपी करने की वज़ा यह है कि इसमें सारे के सारे function मेरे पस मौजूद है इसमें stack top भी मुझे चाहिए आपर तो मैं stack top बला function भी लिके आउंगा वो मिचे मिल जाएगा मेरे काम पर मिलेगा है मैंने काम पर लिका था stack top बला function I think मैं 26 वाले में लिका था stack operation में stack top मैं stack top ढूण रहा हूँ stack top भी मुझे चाहिए by the way stack top क्यों चाहिए मुझे मुझे stack top चाहिए क्योंकि मुझे topmost element जो है वो stack का find out करना पड़ेगा तो stack top जो है आँपर एकदम इत का चांद हो गया है मिली नी रहा है कोई बात नी अरे मिल गया चलो नी तो मैं भी implement करने वाला था फिर से अगर नहीं मिलता तो कोई बात नी चलो मिल गया अच्छी बात है दे रहा है दुरूस्त आया इसको paste करते है यहाँ पर और यह return कर र यहाँ पर क्या हो गया है यह मैंने सिर्फ इतना हटा दिया actually मैं जो parenthesis match लिखा हुआ है इसको मैं पुरा हटा देता हूँ अब मैं आपर क्या करूँगा कि इसको पुरा खाली कर देता हूँ ऐसे कर गया है मैं आपर क्या करूँगा एक character लोंगा मैं सबसे पहले अपना function ल लेगा char star infix ठीक है और मैं आपर लिख देता हूँ कि infix is equal to ऐसे लिख देता हूँ infix is equal to a minus b plus t divided by 6 माल लो मैंने एक simple expression लिए है अब मैं आपर क्या करूँगा कि infix to postfix मैंने लिखा मैं एक यहाँ आपर struct stack star sp बनाऊँगा जो की मेरा stack pointer है मैं आपर क्या करूँगा मैं कहूँगा कि sp का जो size है उसको कर दो 45 या 100 कुछ भी कर सकते हो एक sufficient size जो है दे दो array का उसी के साथ साथ sp का जो मेरा top है उसको कर दो minus 1 और sp का जो array है उसको कर दो care star malloc और sp का size into size of care ठीक है तो इस तरह से मैंने आपर अपनी जो stack थी उसको initialize कर लिया जूम इन कर दूँगा थोड़ा सा zoom in कर लेता हूँ ठीक है कोई बाती zoom in कर लिया दीखेगा आपको साफ इसलिए zoom in कर लिया अब मैं आबर क्या करूंगा जो मैंने procedure बताया था आप लोगों को वहीं मैं follow करूंगा procedure में मैंने क्या बताया था आपको सबसे पहले मैंने कहा था कि आपको एक care star post fix expression मनाना है जो की बराबर होगा आपको इस तरह का syntax लिखना होगा लेकिन जो post fix होगा उसमें आप लोगों को क्या करना पड़ेगा उसका size जोगा वह होगा str len of infix plus one यह उसका size होगा ठीक है और यहां पर भी मैं bracket लगा लूँगा एक इस तरह से ठीक है और multiply by size of care ठीक है multiply by मैं size of care कर लूँगा एक नया मैंने post fix expression मना लिए है जो की infix के size के बराबर है एक character array बना लिए है जो की symbol इसी character array का copy है लेकिन खाली है वो है नहीं कि size दोनों का बराबर है लेकिन वो खाली है ठीक है तो यहां पर मैंने ऐसे कर दिया अब मैं क्या करूँगा int is equal to zero करूँगा और यह मेरा track करेगा किसको infix में जो मैं traverse कर रहा हूँ उसको और int j is equal to zero मैं करूँगा तो यह track करेगा post fix में जो मैं addition कर रहा हूँ या append कर रहा हूँ उसको ठीक है तो यह उसको track करेगा अब मैं आपर कहूँगा कि मैं while loop एक लगाना चाहता हूँ जब तक मेरा infix i जो है वो not equal to backslash zero है यानि कि वो खाली नहीं है जो end तक नहीं है मैं end तक नहीं चला गया जब तक तक मैं इस while loop को चलाता रहूँगा अब मैं आपर करूँगा if not of is operator क्या if not of is operator अगर वो एक operator नहीं है कौन operator नहीं है अरे infix आई जिसको मैं deal कर रहा हूँ जिसके साथ वो particular character जमान लो a है क्या यह operator है नहीं operator नहीं है यह directly add हो जाएगा मेरे post fix में कर देता post fix j is equal to infix i j++ कर दूँगा i++ कर दूँगा क्योंकि अब मैं j को भी आगे बढ़ा दूँगा i को भी आगे बढ़ा दूँगा मैंने post fix में इस a को ले लिया तो a का काम खतम होगी अब मैं minus को देखूँगा इसलिए मैंने i++ कर दिया और वहाँ पर भी मैं कभी add करूँगा तो अगले वाले position पर add करूँगा इसलिए j++ कर दिया ठीक है लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होगा अगर ऐसा हमेशा नहीं हुआ तब मैं क्या करूँगा वर्ना मैं क्या करूँगा मैं आप पर एक precedence function लिखूँगा precedence जो की क्या करेगा मुझे precedence return करेगा मैं आपर कह रहा तो आप क्या करोगे तब आप क्या करोगे आप push करोगे stack में आप stack में push करोगे क्या push करोगे infix i push करोगे एक बार आपने infix i push कर दिया अप i++ कर दोगे तो गयार आपने एक बार इसको push कर दिया stack में अब अगले वाले पर बढ़ोगे अब आप b को देखोगे minus को तो आपन कर दोगे कि मतलब यार अगला वाला जो character है उसको देखो ठीक है अब यहाँ पर मैं लिखाऊंगा else वन्ना क्या करो वन्ना postfix जे जो है उसको equal to कर दो pop कर लो कहां से sp से अब यह मैंने आपको बताया था कि अगर ऐसा नहीं हो रहा है precedence जो है वो नहीं बैट पा रही है अनिकि आप जो operator है उसको push नहीं कर पा रही हो stack में तब आप क्या करोगे कि stack से pull करके postfix में जोड़ दोगे तो आप इसके बाद यहां पर j++ भी लिखोगे चुकि आप एक बार आपने ऐसा कर दिया तो आप नहीं चाहोगे कि जो आपने already इसके तरह deal कर चुके हो जैसे postfix j is equal to मैंने pop sp लिखा यहां पर ठीक है तो आपने एक बार add कर दिया postfix में तो अगला character तो आप अगली position पर इसलिए j++ ठीक है तो यह इस तरह से मैंने इसको structure कर दिया है तो एकदम आपकी बड़ी खुशाली के साथ जिन्दी की वीदेगी ऐसे करोगे तो लेकिन एक चीज होगी बस एक बार आपने पूरा expression scan कर दिया तो stack में कुछ चीजे रह गई होगी तो आप क्या करोगे आप यहाँ पर एक while loop लगाओगे आप कहोगे कि यार मैं not of is empty ठीक है not of is empty SP और आप क्या करोगे यहाँ पर आप कहोगे कि भाई जो postfix J है जो postfix J है मेरा उसको बराबर कर दो pop of SP ऐसा क्यों कर रहा हूँ मैं या जब तक मेरी stack खाली ना हो जाए उसके सारे elements एक करके निकाल के postfix में जोड रहा हूँ मैं बस इतना कर रहा हूँ मैं आपर ठीक है तो इतने portion में इतना किया है मैंने और फिर एक चीज़ और मुझे करनी पड़ेगी क्या जो postfix का J होगा या निकि जो postfix का आकर ही मेरा character होगा वो बराबर होना चाहिए एक null character के तो backslash 0 करना इतने से मेरा काम हो जाना चाहिए I hope मैंने कोई mistake नहीं करी है इस function को लिखने में अगर करीब है तो सामने आ जाएगी जल्दी से इसको run कर लेते हैं मैं आपर क्या करूँगा लिख रूँगा ओके before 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 I do this यह मैंने implement नहीं किया है functions एक तो precedence मैंने implement नहीं किया है यह define नहीं है अब यहाँ पर मैंने इसको बिल्कुल भी define नहीं किया है तो मैं इसको define करूँगा और मैं यहाँ पर उसी के साथ साथ जो मेरा is operator उसको भी define करूँगा तो सबसे बहले मैं precedence को int precedence को define कर देता हूँ और उसके बाद मैं is operator को भी define करूँगा ठीक है तो यहाँ पर मैं is operator क भी define करूँगा तो जो मेरा precedence है वो क्या लेगा precedence मेरा एक character लेगा character ch ठीक है तो character ch लेगा और मैं आपर क्या करूँगा मैं आपर एक if लिखूँगा मैं आपर लिखूँगा कि अगर मेरा ch है उसकी value अगर हो जाती है let us say मैं सिर्फ यहाँ पर minus times divide के लिए ले रहा हूँ यह या फिर ch की value equal हो जाती है slash क्या मैंने आपर single quote लिखना पड़ेगा ऐसे हाँ तब आप क्या करोगे तब आप यहाँ पर return कर दोगे किसको return करोगे three return करोगे माल लो ठीक है या two return करोगे three return कर दोगे हमाल लो ठीक है सबसे अदर precedence else if मैं इसको copy करता हूँ पूरा copy करूँगा इसको else if के लिए ठीक है फिर हम precedence two कर देंगे अगर plus या minus हुआ ठीक है तो plus या minus हुआ ठीक है तो two कर देंगे बाकी सारे cases में हम zero कर देंगे return ठीक है और यह function आपका बदल जाना चाहिए अगर आपने कुछ और करना है return zero कर दूँगा अपर मेरे कहने का मतलब यहां पर यह है कि अगर और आपके operators आ जाते हैं तो आपको precedence उसी तरह से अपना function update करना है मैंने सिर्व यहां पर चार यहां पर जो मेरे operator से उनके लिए कर दिया इसको ठीक है अब क्या कोई चीज operator है यह नहीं यह मुझे आपर char ch लेगा फिर से कि क्या कोई character operator है कि नहीं तो मैं आपर क्या करूँगा यार अगर ch equals to equals to plus है plus है यहां फिर ch equals to equals to minus है यहां फिर ch equals to equals to times है times है यहां फिर ch equals to equals to divide है तब क्या करो तब यहां return one कर दो तब return one कर दो तो मैं आपर क्या करूँगा return one कर दो else क्या कर दो else यहां पर return zero कर दो ठीक है तो is operator क्या return करेगा एक int return करेगा यह भी precedence भी return करेगा तो अभी मैं आपर क्या करूँगा मैं आपर लिख दूँगा कुछ इसको run जब मैं करूँगा तब मैं चाहूँगा कि मैं print करूँगा तो मैं आपर printf लगाऊंगा लिखूँगा post fix is percentage s और यहां पर मैं लिख दूँगा infix to post fix और इसको मैं infix से दूँगा अब मैं इस program को run करूँगा और कह रहा है string को आपने बिल्कुल भी जो है वो include नहीं किया गलत बात तो है तो ठीक कर लेते हैं इसको अब यहां पर string.h मुझे लिखना पड़ेगा और यहां पर क्या हुआ कि इसने print यह नहीं किया इसने इसको print नहीं किया मेरे printf को print नहीं किया इसने क्योंकि मैंने call नहीं किया यह function को तो post fix is infix to post fix infix तो यहां पर क्या दिकत आई यह मैं देख रहा हूँ तो यहां पर एक गड़बड मुझे दिखाई दी और वह गड़बड यहां पर यह है कि मैंने सिर्फ एक stack pointer बना है मैंने एक stack का instance बनाया ही नहीं मेरे कहने का मतलब यह है कि मुझे यहां पर struct struct stack star malloc size of struct stack यहां पर लिखना था बड़बन यह क्या कर दिया struct stack ठीक है save किया हाव यह काम कर जाएगा देखो pointer सिर्फ मुझे नहीं बनाना है यहां पर मैं यहां पर एक instance बनाऊंगा stack का ठीक है और उसके बाद उसको सिर्फ pointer बनाऊंगा तो वह सिर्फ address store कर सकता है stack का मुझे यहां पर अपनी stack को इस तरह से initialize करना पड़ेगा और यह करने के बाद मैं क्या करूँगा इसको run करूँगा और जैसे मैं इसको run करूँगा अब लोग देखो यह जो post fix expression यह आ गया एक simple सा इसको पकड़ाते हैं a-b पकड़ाते हैं इसको और यहां पर देखो a-b- आ गया फिर हमने यहां पर कुछ exercises करी हुई थी मैं यहां पर दिखाता हूं आप लोग को हमने कुछ exercises यहां पर करी हुई थी जिसमें हम लोग ने post fix expression जो है निकाला था in fix to post fix हमने किया था x-y by z minus k into d तो x-y into z minus k into d x-y divided by z था if I am not wrong minus k into d ठीक है तो इसको अगर मैं भी run करूँ तो इसका post fix एक है x-y z divided by x-y z divided by minus k d star minus minus k d star minus हां correct तो हमारा program जो है वो बिल्कुल सही सही चल रहा है ठीक है तो यह है program in fix to post fix using stack अगर आप लोगोंने अभी तक playlist access नहीं करी है data structures and algorithms की तो जरूर कर लो यार और अगर आप लोगोंने वीडियो लाइक नहीं किया तो यार वीडियो प्लीज लाइक कर दिया करो यह जब आप वीडियो लाइक करते हो तो यार मेरा होसला बढ़ता है इस तरह के और वीडियो लाने का तो प्लेइलिस को access कर ले न और मैं यार सिर्फ कहने के लिए नहीं कह रहा हूँ प्लीज वीडियो लाइक कर दे न अभी के लिए इस वीडियो में इतने है गैस thank you so much guys for watching this video and i will see you next time प्लेज बढे लाइक कर दे लाइक कर दो दो बाइक कर दो लाइक कर दो दो झाल आपका रहा हूँ